दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% Selection में। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। लेकिन दोस्तों आज मैं applied mathematics में और इसमें जो हमारा टॉपिक चल रहा है मैट्रिक्स का आव्यूह का, इसमें आज मैं चौथा पार्ट लेकर आ चुका हूं और इस पार्ट के माध्यम से इस पूरे टॉपिक को, इस पूरे चैप्टर को सही तरीके से कवर कर दिया जाएगा। इससे पहले मैं टॉपिक को कवर कर चुका हूं, लेकिन दोस्त आज मैं उस टॉपिक से जो मैंने कवर किए हैं उससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलते हैं तो उसको आज मैं डिज़ाइन करूंगा, है ना, सब सही तरीके से उसको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा और जितने भी क्वेश्चन निकले हैं सबको मैं आप, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, है ना दोस्त। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और नोटिफिकेशन को, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं जो भी वीडियो को अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच सके। अगर दोस्त आप पढ़ने के लिए आए हैं तो डेफिनेटली आप इस वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, पूरा देखेंगे और बारी-बारी से पूरी चीज़ों को अच्छे तरीके से नोट करते हुए चलेंगे। अन्यथा की स्थिति में आप स्किप करके आप इसको चले जाइएगा, है ना, अगर आपको नहीं पढ़ना है तो। आइए दोस्त ज़्यादा बात नहीं करते हुए टॉपिक की ओर चलते हैं और क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। इस वीडियो की शुरुआत बहुत ज़बरदस्त लाइन से करते हैं कि लहरों से लड़ा करता हूँ दरिया में उतरकर, साहिल पे खड़े होके साजिश नहीं करता। वो जिससे पसीने की महक आती ही नहीं है, वो खून मेरे जिस्म में गर्दिश नहीं करता, वो खून मेरे जिस्म में गर्दिश नहीं करता। तो आइए दोस्त पहले क्वेश्चंस की ओर चलते हैं और इस वाले क्वेश्चंस को समझते हैं अच्छे तरीके से। इसमें योग एवं अंतर ज्ञात कीजिए। हमें योग और अंतर ज्ञात करना है, जिसमें हमें दो मैट्रिक्स दी हुई हैं, यानी ए का मान two three five five zero minus four दिया हुआ है और बी का मान one four minus two zero three minus one दिया हुआ है। कैसे इसको करते हैं? सबसे पहले हमें इसमें इसका योग ज्ञात करना है, फिर उसके बाद में ए माइनस बी ज्ञात कर लेंगे। हमसे जोड़ना भी आता है, हमसे घटाना भी आता है। एक बात आप यहाँ पर ये ज़रूर याद रखेंगे, जब हम योग या अंतर करेंगे उसमें रो और कॉलम बिल्कुल सेम होने चाहिए। जैसे कि इसमें दो रो हैं और तीन कॉलम हैं, तो इसका ऑर्डर टू इंटू थ्री हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार दो इसमें रो है और तीन ही इसमें कॉलम है, ठीक है। अगर दो इसके रो और कॉलम समान है तो ही हम उसको जोड़ सकते हैं और घटा सकते हैं, अन्यथा की स्थिति में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था करस्पॉन्डिंग जो होते हैं इसके, यानी इसके नंबर पर कौन सा लिखा हुआ है, हम इसको जोड़ रहे हैं ए प्लस बी, ठीक है। तो आइए हम इसको ए प्लस बी करते हैं। इसको थोड़ा सा मैं जूम आउट करता हूँ और यहाँ पर अच्छे से देखिएगा आप, ए और इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो इसमें यानी पहला वाला जो अवयव है इसमें ये अवयव जुड़ जाएगा। दो और एक कितने होते हैं, तीन, हमने यहाँ पर लिख दिया पहले, आ, पहला अवयव, ठीक है। उसके बाद में जो इसके स्थान पर लिखा हुआ तीन और इसके स्थान पर चार, तीन और चार को जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा, है ना। इसी प्रकार पाँच और माइनस दो करेंगे यहाँ से फाइव प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, minus two is equal to three आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर हमारा थ्री आ चुका है। इसी प्रकार फाइव में जैसे ही हम ज़ीरो को ऐड करेंगे तो फाइव ही आ जाएगा, ज़ीरो में अगर थ्री को ऐड करेंगे तो थ्री आ जाएगा। माइनस फोर और minus one, minus four minus one is equal to minus five, तो माइनस फाइव हमारा ये हमारा आंसर आ जाएगा, है ना। तो ए प्लस बी का मान ये हमारा आ चुका है। अब उसके बाद में हम इसका अंतर ज्ञात करते हैं, इसका अंतर ज्ञात करते हैं, है ना। तो ए माइनस बी, ए का मान ये लिखा और माइनस लगाया बीच में, बी का मान ये रहा, ठीक है। क्या करेंगे, वही इसमें से इसको माइनस कर देंगे, है ना, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, इसमें से इसको जब माइनस करेंगे यानी two minus one is equal to one बचेगा, तो वन हमने यहाँ पर लिख दिया। इसी प्रकार तीन में से माइनस चार, माइनस चार और प्लस के तीन is equal to minus one, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। फाइव और माइनस, ये वाला माइनस इस वाले माइनस को प्लस कर देगा, है ना। देखिए यहाँ पर आप समझ रहे हैं कि फाइव ये रहा, ठीक है, माइनस बीच में है और माइनस टू पहले से ये रहा, चूँकि हम करस्पॉन्डिंग को ऐड करते हैं और जोड़ते हैं, तो यहाँ पर माइनस पहले से ही है तो इस वाले माइनस को ये प्लस कर देगा, तो यहाँ पर five plus two is equal to seven हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। I hope दोस्त ये चीज़ आपको समझ आ गई। इसी प्रकार दोस्त फाइव ये रहा और माइनस ज़ीरो ये रहा तो फाइव ही बचेगा, ज़ीरो ये रहा माइनस थ्री ये रहा तो zero minus three is equal to क्या आ जाएगा, माइनस थ्री। अरे भाई ये वाला माइनस इस वाले माइनस इस थ्री के पास आकर के माइनस हो जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा। माइनस फोर और माइनस वन और माइनस पहले से ये रहा तो ये वाला माइनस इस वाले माइनस को प्लस कर देगा तो क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो माइनस फोर ये वाला माइनस फोर, ठीक है, और प्लस के three is equal to minus one, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर हमारा माइनस वन आ जाएगा। ए माइनस सॉरी यहाँ पर देखिए, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ पर गलती हुई है ये कि हाँ गलती ये हुई है, यहाँ पर हमने क्या कहा, माइनस फोर ये रहा है ना, और ये वाला माइनस वन ये रहा, माइनस वन ये रहा और ये वाला माइनस इस वाले माइनस को प्लस कर देगा, है ना, तो माइनस फोर और plus one is equal to minus three, इस तरह से आएगा माइनस थ्री, ये इसका आंसर हो जाएगा, ये इसका अंतर और ये इसका योग हो जाएगा। I hope दोस्त करस्पॉन्डिंग जो होते हैं उसको आप ऐड करना और माइनस करना सीख गए होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। उसके बाद में ये सारी चीज़ें दोस्त मैं बता चुका हूँ, टॉपिक में बता चुका हूँ, बस मैं इससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल रहे हैं उसको मैं बता रहा हूँ आपको, है ना। तो आइए उसके बाद हम इसको ज्ञात करते हैं। निम्न आव्यूह का मान ज्ञात कीजिए, इसका हमें मान ज्ञात करना है, यानी ये हमें दिया हुआ है ए is equal to इस तरह से दी हुई सारणी, सॉरी आव्यूह दिया हुआ है मैट्रिक्स प्लस ये वाली मैट्रिक्स और ये वाली मैट्रिक्स माइनस करनी है। क्या करना है, सबसे पहले तो हम इसको और इसको प्लस कर देते हैं। जैसे कि टू में अगर हम ज़ीरो जोड़ेंगे तो टू आ जाएगा, थ्री में अगर वन जोड़ेंगे तो फोर हो जाएगा, माइनस वन और माइनस वन माइनस टू हो जाएगा, सिक्स और सेवन सिक्स और सेवन तेरह, टू और three five, zero minus eight minus eight ही आ जाएगा। इसी तरह से दोस्तों three plus two five, four minus one three, six minus one five आ जाएगा। अब ये वाला लिखेंगे माइनस वाला, है ना। अब क्या करेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, जैसे कि यहाँ पर two minus three minus one, four minus eight minus eight ये रहा और ये वाला माइनस, इसको प्लस कर देगा, है ना। तो फोर प्लस एट कितना हो जाएगा, आठ चार बारह। इसी प्रकार माइनस टू ये रहा और माइनस फाइव, तो minus two minus five is equal to minus seven, तो माइनस सेवन ये आ जाएगा दोस्त, है ना। इसी तरीके से दोस्त आप इसको माइनस कर लीजिएगा, डेफिनेटली ये चीज़ आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, है ना। यहाँ पर इसका answer minus one nineteen four twelve one two minus seven four four आ जाएगा, है ना। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिएगा ए का मान दिया हुआ है one three five two four six, तो थ्री ए का मान क्या होगा। क्या करना है, तीन की मल्टीप्लाई इसके अंदर वाले सभी नंबर से, सभी अवयव से, सभी एलिमेंट से कर देंगे, थ्री ए का मान निकल कर आ जाएगा। Three A is equal to three, A का मान लिख दिया पूरा one three five two four six. Three की वन में करेंगे थ्री वन सा थ्री, थ्री की नाइन में करेंगे थ्री थ्री द नाइन, थ्री की फाइव में करेंगे थ्री फाइव द फिफ्टीन, है ना। तीन की दो में करेंगे तो three to the six, three की फोर में करेंगे तो three, three four the twelve, और थ्री के सिक्स में करेंगे तो थ्री सिक्स द एटीन, है ना। तो ये इसका आंसर हो जाएगा थ्री ए का मान। उसके बाद में क्वेश्चन फोर की ओर हम चलते हैं। इसमें कहा है कि ए का मान यहाँ पर वन टू थ्री फोर और बी का मान फाइव सिक्स सेवन एट दिया हुआ है, है ना। क्या कह रहा है कि तो दिखाइए कि A B is not equal to B A, यानी जो पहले हम इसकी ए बी की मल्टीप्लाई करेंगे उसका एक आंसर आएगा ए बी, उसके बाद में बी की मल्टीप्लाई फिर ए में करेंगे, है ना। तो हमें ये दिखाना है कि A B is not equal to B A, यानी ए बी बी ए के बराबर नहीं है, ये हमें दिखाना है। कैसे करेंगे, A into B is equal to A का मान रखा वन टू थ्री फोर ये वाला, और बी का मान रखा ये रहा, है ना। किस तरह से हम मल्टीप्लाई करते हैं मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में ज़रूर बताया है, है ना। पहली रो और पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, ठीक है। वन की वन फाइव में करेंगे तो फाइव आ जाएगा, टू की सेवन में करेंगे तो fourteen. Row row by column चलना है, row by column, row by column चलना है दोस्त, है ना। पहले देखिए इस रो की इस कॉलम में और उनको ऐड करेंगे, वन की फाइव में तो फाइव, टू की सेवन में तो फोर्टीन, फोर्टीन और फाइव को ऐड करेंगे अगले स्टेप में। उसके बाद में इस रो की मल्टीप्लाई इसमें भी होगी, है ना। तो वन की सिक्स में करेंगे तो सिक्स, टू की एट में करेंगे तो टू एट द सिक्सटीन. इसी प्रकार थ्री की फाइव में करेंगे यहाँ पर थ्री की, अब इसके तो काम कंप्लीट हो गया, पहली रो पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, इसी तरीके से दूसरी रो पहला कॉलम, दूसरी रो तीसरा कॉलम, इस तरह से।
थ्री की फाइव में करेंगे थ्री फाइव द फिफ्टीन, चार की सात में करेंगे सात चौक अट्ठाईस, तीन की छः में करेंगे तीन छः अट्ठारह, चार की आठ में करेंगे चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है। अब क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में इनको जोड़ लेंगे। अरे भाई चौदह और पाँच उन्नीस, छः और सोलह बाईस और अट्ठाईस और पंद्रह तैंतालीस, अट्ठारह और बत्तीस पचास हो जाते हैं, राइट। अब यहाँ पर ए बी का मान निकल कर आया है, इसी प्रकार बी ए का मान निकालना है। तो बी ए का मान जब हम यहाँ से निकालते हैं तो बी का मान लिखा पहले हमने यहाँ पर, फिर उसके बाद ए रखा, ठीक ठीक इसी प्रकार भाई पहली रो पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, दूसरी रो पहला कॉलम, दूसरी रो दूसरा कॉलम, इस तरीके से। तो फाइव की वन में करेंगे फाइव, सिक्स की थ्री में करेंगे छः तिया अट्ठारह, उन दोनों को प्लस कर देंगे। उसके बाद में पहली रो की इसमें भी करेंगे अब, है ना। तो पाँच की दो में करेंगे यहाँ पर पाँच दूनी दस, छः की चार में करेंगे छः चौक चौबीस आ जाएगा। चौबीस और दस को अगले स्टेप में ऐड कर देंगे, है ना। इसी प्रकार अब पहली रो को तो काम कंप्लीट, अब इसकी मल्टीप्लाई इसमें, इसकी इसमें करेंगे, यानी दूसरी रो पहला कॉलम, है ना। सात की वन में करेंगे सात, आठ की तीन में करेंगे आठ तिया चौबीस। इसी प्रकार सात की दो में करेंगे सात दूनी चौदह, आठ की चार में करेंगे आठ चौक बत्तीस। क्लियर? आई होप दोस्त ये बात समझ आ गई होगी। अब यहाँ पर अट्ठारह और पाँच तेईस, चौबीस और दस चौंतीस, है ना, चौबीस और सात इकतीस, चौदह और बत्तीस छियालीस। आई होप ये बात आपको समझ आ गई होगी। ये इसका यानी बी ए का मान आ चुका है। अगर हम यहाँ देखें कि उन्नीस, बाईस, तैंतालीस, पचास और यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर क्या आ रहा है तेईस, चौंतीस, इकतीस, छियालीस, यानी A B is not equal to B A prove हो चुका है, है ना। आई होप दोस्त ये बात आपको समझ आ गई। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं और ये वाले क्वेश्चंस को अगर दोस्तों ये क्वेश्चन समझ आए हो तो इस वीडियो को अभी लाइक कीजिएगा बिल्कुल, है ना। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। ए का मान यहाँ पर ये दिया हुआ है और बी का मान दिया हुआ है, है ना। इसमें prove that A B is zero matrix, हमें ये प्रूव करना है कि ए बी एक जीरो मैट्रिक्स है, है ना। आइए हम करते हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि इसकी कितनी रो है, एक दो तीन, तीन रो है, है ना। तो थ्री और कितने कॉलम है, एक दो तीन, तीन रो और तीन ही कॉलम है, तो इसका ऑर्डर थ्री इंटू थ्री लिख दिया, है ना। उसके बाद में अगर हमने इसको देखा तो एक दो, नहीं पहले हम उसको देखते हैं, ये तो थ्री इंटू थ्री आ गया, ठीक है। एक दो तीन, तीन रो हैं तो तीन लिख दिया। कॉलम कितने हैं, एक और एक दो, तो थ्री इंटू टू आ जाएगा। अब मैंने आपसे ये बताया था कि इसका कॉलम, इसका कॉलम और दूसरे वाले की रो, पहले वाले का कॉलम और दूसरे वाले की रो समान होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो इसको हम, इसको हम आगे यानी इसकी हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं आपस में। फिर इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे, ये शर्त होती है पहले वाले का कॉलम दूसरे वाले की रो, तभी उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। आइए इसको सॉल्व करते हैं। भाई मैंने क्या कहा, मैंने कहा पहली रो पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, काम खत्म।
इसी प्रकार क्या किया, दूसरी रो पहला कॉलम, दूसरी रो तीसरा कॉलम, काम खत्म, है ना। अब क्या मतलब हुआ, जैसे कि पहली रो और पहला कॉलम, यानी पहला वाले के साथ पहला वाला और दूसरे वाले के साथ दूसरा वाला, तीसरे वाले के साथ तीसरा वाला, मल्टीप्लाई करके और ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ पर ये आ जाएगा। इसी प्रकार इसके साथ अब दूसरी, दूसरे स्टेप में अब इसकी हम इसमें भी करेंगे, टू की टू में करेंगे फोर, वन की माइनस वन की टेन में करेंगे माइनस टेन, वन की हम सिक्स में करेंगे तो प्लस के सिक्स आ जाएगा। एक एलिमेंट ये बना हमारा, एक एलिमेंट हमारा ये बना, जोड़ देंगे अगले स्टेप में, है ना। इसी प्रकार दोस्त हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, अब दूसरी रो पहला कॉलम, दूसरी रो दूसरा कॉलम, ठीक है, हमने ये किया और ये किया। उसके बाद में तीसरी रो पहला कॉलम, तीसरी रो दूसरा कॉलम। I hope दोस्त ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी, मुझे पूरी उम्मीद है। यहाँ पर ए बी का मान अगर हम देखें तो यहाँ पर ए बी का मान क्या आ गया है, जैसे यहाँ पर, अ, थ्री टू फाइव यानी five minus five, ten minus ten, ten minus ten, twenty minus twenty, fifteen minus fifteen, thirty minus thirty, यानी ए बी का मान zero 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 आ गया है। यानी ए बी एक, ए बी एक क्या है, ए बी एक जीरो मैट्रिक्स है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे, ये प्रूव हो चुका है दोस्त, यही हमें दिखाना था। क्या कहेंगे, this is a zero matrix, right, prove हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैसे यहाँ पर show that matrix A is equal to zero one minus two one zero three minus two three four, clear, is a, is a symmetric matrix, सममित आव्यूह, है ना, ये हमें बताना है। कैसे बताएंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर इसका सॉल्यूशन क्या करेंगे, इसको रो को और कॉलम में चेंज, भाई सिमेट्रिक मैट्रिक का मतलब क्या होता है, सममित आव्यूह, यानी जब हम इसका ट्रांसपोज कर देंगे, यानी इस रो को इस कॉलम में चेंज कर देंगे, जो रो है रो को हम कॉलम में कर देंगे और कॉलम को हम रो में कर देंगे। किसी एक रो या कॉलम की बात चल रही है, चाहे वो कोई सी भी रो या कॉलम हो सकती है। अगर हम रो को कॉलम में चेंज कर देते हैं, अगर उसके जो वो है मान, यानी उसके सारे एलिमेंट्स पहले एलिमेंट्स के बराबर आ जाते हैं, तो उसको हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स यानी सममित आव्यूह कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, ए का मान क्या है, zero one minus two one zero three minus two three four. इसको थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ यहाँ पर, अब अच्छे समझ आएगा, है ना। ए का मान ये रहा। अब हमने क्या कहा, इसका ए डैश निकाला, यानी रो को कॉलम में चेंज कर दिया, उसका नाम हमने ए डैश दिया, है ना। A dash is equal to zero one minus two, यानी ये एक रो है, इस रो को हमने कहाँ लिखा, कॉलम में लिखा, तो ज़ीरो और ये वाला वन यानी माइन वन आ गया, और ये ये वाला माइनस टू यानी माइनस टू आ गया, ठीक है। उसके बाद में हमने इस वाले रो, इस वाले कॉलम को रो में लिख दिया, भाई एक काम ही तो करेंगे आप, रो को कॉलम में या कॉलम को रो में चेंज करेंगे, है ना। तो आइए हमने देखिए इस कॉलम ऑटोमेटिकली रो में चेंज हो गया और रो को हमने कॉलम में चेंज कर दिया। क्लियर। अब हमने यहाँ पर ये देखा कि इसके सारे एलिमेंट इसके सारे एलिमेंट के बराबर हैं, तो ऐसी मैट्रिक्स को सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहते हैं ट्रांसपोज करने के बाद। क्लियर, अगर समान आती है सिमेट्रिक मैट्रिक्स यानी सममित आव्यूह, तो A is equal to A is equal to A dash, यानी ये प्रूव हो चुका है, this is a symmetric matrix prove हो चुका है। क्लियर, शो that यानी हमें दिखाना था, हमने दिखा दिया। अब उसके बाद दोस्तों very very important question, very very important question है, बहुत बार पूछा गया आपके एग्जाम में, है ना। कैसे सॉल्व करना है, यहाँ पर आपको x plus three y plus three z is equal to one, तीन समीकरण दी हुई होंगी और हमसे इसको क्या क्या इसके ज्ञात करना है, इसका कोफिशिएंट मैट्रिक्स ज्ञात करना है, है ना, इसका सर्वाधिक आव्यूह यानी ऑगमेंट मैट्रिक्स ज्ञात करना है। उसके बाद में क्या करेंगे, उसके बाद में गुणांक आव्यूह के सारणिक का मान ज्ञात करना है, है ना, volume value of determinant of coefficient matrix. ठीक है, तो कैसे ज्ञात करेंगे, सबसे पहले जो इसके क्या है, जो इसके यानी X Y Z to X Y Z X Y Z जो इनके कोफिशिएंट हैं, जो इनके क्या है गुणांक हैं, उसको हम नोट करते हैं सारणिक के मान, सारणिक में लिखते हैं उसको। ठीक है, तो जैसे कि आप देख रहे हैं, इसको थोड़ा सा मैं जूम आउट करके यहाँ पर आपको दिखाता हूँ और यहाँ पर आप देखिएगा, है ना। सबसे पहले हम क्या ज्ञात कर रहे हैं, हम कोफिशिएंट मैट्रिक्स, कोफिशिएंट मैट्रिक्स ज्ञात कर रहे हैं, गुणांक आव्यूह, है ना। अब x का गुणांक क्या है, वन है तो वन यहाँ लिख दिया। Y का गुणांक क्या है, थ्री है तो थ्री हमने यहाँ लिख दिया। Z का गुणांक क्या है, थ्री है तो थ्री हमने यहाँ लिख दिया। इसी प्रकार दोस्त नेक्स्ट वाली रो में, नेक्स्ट वाली रो में क्या लिखेंगे, जो इसका हमारा कोफिशिएंट है x का वो टू है, टू लिख दिया। Y का कोफिशिएंट वन है, वन लिख दिया। Z का कोफिशिएंट माइनस वन है, माइनस वन लिख दिया। इसी प्रकार दोस्त x का कोफिशिएंट थ्री है तो थ्री लिख दिया, थ्री लिख दिया, ये रहा। और y का कोफिशिएंट है तो यहाँ पर हमने फोर लिख दिया। इसी प्रकार z का कोफिशिएंट माइनस वन है तो माइनस वन लिख दिया। तो क्या हो गया ये, ये एक हमारा सॉल्यूशन आ चुका है, ये एक हमारा सॉल्यूशन आ गया है। क्या कहेंगे इसको, इसको कहेंगे हम कोफिशिएंट मैट्रिक्स। उसके बाद हमें क्या ज्ञात करना है, सर्वाधिक आव्यूह यानी एक ऑगमेंट मैट्रिक्स यानी ए एम, है ना। ऑगमेंट मैट्रिक्स क्या ज्ञात करते हैं, आइए उसको समझते हैं। A M is equal to one two three. सबसे पहले तो हमें देखिए कॉमन मैट्रिक्स इसको ऐसे ही एज it is उतार लेना है। One two three three one four three minus one. अब यहाँ पर देखिए आपको क्या करना होगा, three minus one minus one क्यों आया है, है ना। अरे भाई three minus one minus one ये रहा। उसके बाद में वन टू सिक्स कहाँ से आया, ये वन टू सिक्स कैसे आएगा, इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ यहाँ पर, है ना। आपको ये वाली मैट्रिक्स पूरी इस तरह से आपको उतार देनी है। यहाँ पर आपको dash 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 dash, उसके बाद में जो इक्वेशंस के राइट साइड लिखा हुआ है वन टू सिक्स, तो उसको एक यानी इसकी रो में लिख देंगे, है ना।
आइए दिखाता हूँ मैं, ये जो लिखे हैं वन टू सिक्स है ना, इसको वन टू सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा, एक ऑगमेंट मैट्रिक्स हो जाएगा, है ना। ये चीज़ भी आप समझ चुके हैं। उसके बाद हम ज्ञात करते हैं गुणांक आव्यूह के सारणिक का मान, गुणांक आव्यूह के सारणिक का मान, यानी इसका मान ज्ञात कर लेंगे फाइनली, इसका मान ज्ञात कर लेंगे। सारणिक का मान तो आपसे ज्ञात करना आता ही होगा भाई। क्या करते हैं, अरे भाई यहाँ से हम इसका अगर आ, क्या करते हैं कि आर वन के सापेक्ष प्रसार करने पर, आर वन के अनुदिश प्रसार करने पर expansion along R one, clear है ना। तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स भी समझते हुए चले। तो यहाँ पर क्या काम करेंगे भाई, आपसे अच्छे से आता होगा, इस वन को बाहर रखते हैं, है ना, इस रो को छुपा करके, इस कॉलम को छुपा करके जो बचा उसकी मल्टीप्लाई इसमें माइनस लगाते हैं बीच में, उसकी मल्टीप्लाई इसमें करते हैं, है ना। तो यहाँ से हमारा उसके बाद में जब ये वाला काम हो जाए उसके बाद में माइनस थ्री बाहर रखते हैं, है ना, इस रो को छोड़ते हैं, इस कॉलम को छोड़ते हैं, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करते हैं, इसकी मल्टीप्लाई इसमें। इसी प्रकार माइनस सॉरी यहाँ पर दूसरे स्टेप में माइनस लेंगे, उसके बाद प्लस तीन लेंगे, प्लस तीन, है ना, इस रो को इस कॉलम को छोड़ेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इससे, इसकी मल्टीप्लाई इससे। सारणी का मान आपसे ज्ञात करना आता ही होगा, मैंने पहले ही बता दिया है। तो यहाँ से सारणी का मान 15 आ चुका है। ये तीनों मान हमने तीनों आंसर निकाले, मुझे उम्मीद है दोस्त ये चीज़ आपको समझ आ गई। उसके बाद हम ज्ञात करते हैं, उसके बाद हम आगे चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको जूम आउट करके, हाँ यहाँ पर ए का मान दिया हुआ है, बी का मान दिया हुआ है, सी का मान दिया हुआ है। हमें क्या ज्ञात करना है, A plus B plus C is equal to A plus B plus C, यानी R H S is equal to L H S. हमें ये ज्ञात करना है कि A plus B plus C is equal to A plus B plus C के बराबर है या नहीं, तो हमें ये प्रूव करना है। तो आइए हम इसको प्रूव करते हैं। सबसे पहले काम ए को बी के साथ जोड़ते हैं, है ना, यानी ए प्लस बी का मान ज्ञात करते हैं। ए प्लस बी का मान अगर हम ज्ञात करेंगे उसके बाद इस तरह से आ जाएगा हमारा, है ना, ए प्लस बी, उसके साथ में फिर सी को हम जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे। तो आइए ए प्लस बी का मान ज्ञात करते हैं, है ना। तो पहला स्टेप हमारा एल एच एस है ना, यानी लेफ्ट हैंड साइड, यानी इस वाले साइड को हम सॉल्व कर रहे हैं, क्लियर। तो ए प्लस बी करेंगे, आइए हमने इसको साथ साथ लेकर चला यहाँ पर, ए यहाँ देखिएगा दोस्त, हम क्या करेंगे, इस ज़ीरो में, इस ज़ीरो में इस माइनस टू को ऐड करेंगे, क्या आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा, है ना। मैंने क्या कहा, माइनस टू, ठीक है, एल एच एस हो जाएगा यहाँ पर, हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक। ए प्लस बी ज्ञात कर रहे हैं ना, और प्लस सी बाद में हमने यहाँ पर ही लिख दिया। अभी बताता हूँ आपको मैं एक मिनट। देखिए हम ना है इसमें सबसे पहले ए में बी को जोड़ेंगे, यानी इसके करस्पॉन्डिंग जो उनको आपस में ऐड करेंगे। ज़ीरो की अगर हम इसमें ये ऐड करेंगे तो माइनस टू, माइनस वन में ज़ीरो ऐड करेंगे माइनस वन, टू में थ्री ऐड करेंगे तो फाइव हो जाएगा। इसी प्रकार थ्री में फोर को ऐड करेंगे सेवन हो जाएगा, फोर को माइनस फाइव में ऐड करेंगे माइनस वन बचेगा, माइनस फाइव प्लस सिक्स करेंगे तो वन हो जाएगा, है ना। ये हमारा ए प्लस बी का मान आ गया। अब इसमें सी जोड़ देंगे, सी कहाँ है हमारा, ये रहा four seven minus two zero minus five one, है ना। इसमें जब हम ये ऐड करेंगे तो यहाँ से माइनस टू यानी माइनस टू में फोर ऐड करेंगे तो टू बचेगा, माइनस टू में अगर प्लस फोर ऐड करेंगे तो प्लस टू बचेगा प्लस का, माइनस वन में सेवन जोड़ेंगे तो यहाँ पर हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ पर मैं पहुँच गया हूँ आगे, हाँ टू बचेगा, ठीक है। उसके बाद माइनस वन में अगर हम ये ऐड करेंगे सिक्स बचेगा हमारा, फाइव में माइनस टू यानी थ्री बचेगा, सेवन में जीरो करेंगे तो seven minus one minus five तो minus six minus sorry one और वन टू आ जाएगा। ये हमारा A plus B plus C का यानी लेफ्ट हैंड साइड का मान आ चुका है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर बी प्लस सी को ऐड करेंगे, है ना, यानी इसको और इसको आपस में ऐड करेंगे, उसमें फिर जब ये ऐड हो जाएगा, ऐड हो जाएगा उसके बाद इसमें ये जोड़ देंगे। क्लियर है, आइए जोड़ते हैं। तो माइनस टू और फोर, माइनस टू और फोर टू हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। इसी प्रकार यहाँ पर देखिएगा जीरो में अगर हम सेवन को ऐड करेंगे, बी प्लस सी कर रहे हैं ना, नहीं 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 नहीं, यहाँ पर हमारा ये तो आ चुका है ना, हाँ लेफ्ट हैंड साइड तो हम निकाल चुके हैं, अब राइट हैंड साइड ज्ञात कर रहे हैं ना हम, तो सेवन आ जाएगा, ठीक है बिल्कुल ये रहा। अरे भाई जीरो में सेवन को ऐड करेंगे तो सेवन ही तो आएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं सेवन ये रहा। इसी प्रकार थ्री में अगर आप माइनस टू ऐड करेंगे तो वन बचेगा, है ना। इसी प्रकार फोर में अगर ज़ीरो ऐड करेंगे तो फोर आ जाएगा, ये रहा। इसी प्रकार यहाँ पर माइनस फाइव में माइनस फाइव ऐड करेंगे तो माइनस टेन हो जाएगा, ये रहा। और यहाँ पर सिक्स में अगर वन ऐड करेंगे तो सेवन हो जाएगा। I hope दोस्त ये चीज़ आप समझ चुके होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। उसके बाद क्या करेंगे, उसमें ए ऐड कर देंगे, ए ये रहा हमारा, तो इसके करस्पॉन्डिंग को ऐड करेंगे, यहाँ पर क्या रहेगा हमारा two six three seven minus six two. अब अगर हम देखें तो R H S is equal to L H S, R H S is equal to L H S, ठीक है। कैसे, आइए देखते हैं उसको भी। देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, हमने ए बी प्लस सी निकाला, उसमें ए ऐड कर दिया, क्या आया two six three seven minus six two. उसके बाद में अगर हमने यहाँ देखा ए प्लस बी ऐड किया और उसमें प्लस कर दिया सी, है ना, तो two six three seven minus six two बचा, है ना दोस्त। तो दोनों चीज़ ये बिल्कुल सेम आ गई। इसको अब हमने क्या कहा, R H S is equal to L H S, prove हो चुका है ये चीज़, है ना। आइए नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं और सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। ए का मान यहाँ पर दिया हुआ है, ये रहा, बी का मान दिया हुआ है। A B is not equal to B A, आप आराम से कर सकते हैं इसको, मुझे उम्मीद है दोस्त ये चीज़ आप अच्छे से कर सकते कर लेंगे ये वाला क्वेश्चन। जब तक आप खुद नहीं करेंगे डेफिनेटली आप नहीं सीख पाएंगे, है ना। तो प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है इसको। सबसे पहले आप ए की मल्टीप्लाई करिए बी में, फिर उसके बाद बी की मल्टीप्लाई करिए ए में, और ये दिखाना है कि ए बी बी ए के बराबर नहीं है, तो ईजिली आप सॉल्व कर सकते हैं इसको। ये वाला क्वेश्चन को मैं स्किप कर रहा हूँ, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और यहाँ देखते हैं, है ना।
दसवां क्वेश्चन की ओर, ए का मान बी का मान दिया हुआ है, है ना, यानी मैट्रिक्स का मान दिया हुआ है ए का और मैट्रिक्स बी का मान दिया हुआ है। बताना है, प्रूव करना है यहाँ पर A B is not equal to B, यानी ए बी बी ए के बराबर नहीं है, है ना, ये हमें प्रूव करना है। ये क्वेश्चंस भी आप खुद से लगाइएगा। उसके बाद अलेवन क्वेश्चंस की ओर अगर हम देखें तो ए का मान दिया हुआ है और बी का मान दिया हुआ है, है ना। हमें क्या प्रूव करना है, हमें ए बी की मल्टीप्लाई करके उसका मान ज़ीरो आना चाहिए, ये हमें प्रूव करना है। तो ईजीली इसको भी हमने सॉल्व किया था, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ए इंटू बी रखा, पहली रो पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, पहली रो तीसरा कॉलम, रो बाई कॉलम चलेंगे। बस इस चीज़ को आप रूल से नहीं हटेंगे, नेम से नहीं हटेंगे, नेम वही यूज़ होगा, है ना। उसके बाद में क्या आ गया, देखिए यहाँ पर अगर हमने इसको सबको ऐड किया तो यहाँ पर सबका मान क्या आ गया, जीरो आ गया सबका मान। तो A B is equal to zero zero zero, this is a zero matrix. A B का मान क्या आ गया, जीरो आ गया। मुझे उम्मीद दोस्त ये चीज़ भी आप समझ चुके होंगे। उसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। यहाँ पे ए का मान दिया हुआ है और हमें क्या प्रूव करना है, हमें A square plus two A plus three I three ज्ञात करना है। क्लियर है, three I three is equal to अट्ठारह। देखिए हमें ए का मान यहाँ पर दिया हुआ है, क्लियर, बस यही दिया हुआ। हमें क्या प्रूव करना है, A square plus two A plus three I three is equal to अट्ठारह माइनस इक्यासी दस माइनस दस माइनस सिक्स चौबीस बारह minus six ten thirty two. ठीक है, ये हमें प्रूव करना है। क्या करेंगे, सबसे पहले ए स्क्वायर यानी ए की मल्टीप्लाई इनके एलिमेंट से ही कर देंगे। ए का मान लिखा इंटू ए का मान लिखा, दोनों को एक जगह लिखा मल्टीप्लाई में। अब वही चलना है भाई, जो मैंने नेम आपको बताया, रो बाई कॉलम, पहली रो पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, पहली रो तीसरा कॉलम, दूसरी रो पहला कॉलम, दूसरी रो दूसरा कॉलम, दूसरी रो तीसरा कॉलम, इसी प्रकार तीसरी रो पहला कॉलम, तीसरी रो दूसरा कॉलम, तीसरी रो तीसरा कॉलम। नेम से नहीं हटना है बस, है ना। तो यहाँ से ए स्क्वायर का मान अगर हम फाइंड करें तो ए स्क्वायर का मान हमारा आ जाएगा eleven minus ten minus four minus आठ इक्कीस दो माइनस दो दो और यहाँ सत्ताईस आ जाएगा। ठीक है, ए स्क्वायर का अब क्या ज्ञात करना है उसके बाद, उसके बाद हमें ज्ञात करना है, उसके बाद हमें ज्ञात करना है प्लस टू ए, यानी टू की मल्टीप्लाई ए से कर देंगे। इस पूरे एलिमेंट में, इस पूरे मैट्रिक्स के एलिमेंट में टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना। तो आइए करते हैं, टू से जब हमने मल्टीप्लाई करी तो क्या आ गया, टू इंटू ये और टू के अंदर सभी एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो two two the four, two one the two, two three the minus six आ जाएगा। इस तरीके से सारी एलिमेंट में हमने टू से मल्टीप्लाई कर दी, टू ए का मान आ गया। उसके बाद three I three, three I three का मतलब क्या है, I three का मतलब, I three का मतलब यानी तीन रो और तीन ही कॉलम, है ना, तीन रो तीन ही कॉलम वाले होने चाहिए। जैसे यहाँ पर तीन रो हैं और तीन ही कॉलम है, तो आई मैट्रिक्स क्या होती है हमारी, ये भाई I is equal to one zero zero one भी हो सकती है। अब इसको क्या कहेंगे, आई टू कहेंगे इसको, I three उसको कहेंगे जिसके तीन ही रो हों और तीन ही कॉलम हो, one zero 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 one zero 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 one, ठीक है। तीन ही रो है और तीन ही कॉलम होने चाहिए उसके, इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो थ्री I three का मान हमने यहाँ पर लिख दिया। लिखने के बाद इन सभी को ऐड कर दिया। ऐड करना आपसे अच्छे से आता है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ। इन सबको ऐड करेंगे तो यहाँ पर एटीन एटीन, उसके बाद में minus eight, minus ten, minus six, चौबीस, बारह, माइनस सिक्स, टेन, बत्तीस। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये प्रूव हो चुका है दोस्त, है ना। यहाँ पर क्या हो चुका है, ये इसकी तरह आ चुका है, प्रूव हो चुका है। मुझे उम्मीद है दोस्त ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजिली समझ आ गया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद दोस्त यहाँ पर आप ये वाला क्वेश्चन देखिएगा, ए का मान क्या है, ए का मान यहाँ पर ये दिया हुआ है zero zero one zero one zero zero one zero zero. A inverse is equal to A, यानी हमें प्रूव करना है ए इनवर्स ए के बराबर है, ये हमें प्रूव करना है। क्या करेंगे, ए इनवर्स निकालने के लिए एक मैंने फॉर्मूला आपको बताया था, A inverse is equal to adjoint A upon A का मोड, है ना। क्या करेंगे, सबसे पहले हम ए मोड ज्ञात करते हैं, अगर उसका मान जीरो नहीं आता है तो उसको आगे सॉल्व करते हैं, है ना। ये बात बताई थी ना आपसे, बिल्कुल। तो हमने इसका मान माइनस वन आ गया, ए मोड का मान, है ना, सारणी का मान ज्ञात किया हमने इसका, तो यहाँ से माइनस वन निकल कर आ गई। अब हम इसको आगे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले कोफैक्टर ऑफ ए, यानी क्या करना है हमें, A one one, A one two, A one three, A one, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, इन सभी के मानों को हमें ज्ञात करना है। ये सारी बातें दोस्त मैं आपको बता चुका हूँ इससे पहली वाली वीडियोस में, है ना। ए वन वन की वैल्यू निकाली तो यहाँ से जीरो आ गया, ए वन टू की वैल्यू निकाली जीरो आ गया, ए वन थ्री की वैल्यू निकाली माइनस वन आया, A one, A two four की, सॉरी यहाँ से ए टू वन की वैल्यू निकाली जीरो आया, ए टू टू की वैल्यू निकाली माइनस वन आया, ए टू थ्री की वैल्यू निकाली यहाँ से जीरो आ गया, A three one minus one, A three two zero आ गया, ए थ्री थ्री जीरो आ गया। ए वन वन का मतलब एक दफ़ा आपको फिर एक्सप्लेन करता हूँ, ए वन वन का मतलब क्या हुआ, यानी ए वन वन ये वाला, ये वाला हमारा क्या है, ये वाला हमारा एलिमेंट है, यानी जिस ए वन वन वो एलिमेंट जिस रो में उपस्थित है और जिस कॉलम में वो उपस्थित है उसको छोड़ देंगे, बस जो बचा हमारा उसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस बीच में लगा करके, उसका मान निकल जाएगा ए वन वन का। इसी प्रकार दोस्त ए वन टू का, यानी वो एलिमेंट जिस रो में और जिस कॉलम में उपस्थित है उसकी मल्टीप्लाई इससे, इसकी मल्टीप्लाई इससे, उसको छोड़ देंगे बस। इसकी मल्टीप्लाई करने के बाद में और बीच में माइनस लगाएंगे और वहाँ से ए वन टू का मान। इसी प्रकार दोस्त सारी मान, सा, सभी मान यहाँ से निकल कर आ चुके हैं। कॉफैक्टर ऑफ ए क्या आया हमारा, zero zero minus one zero minus one zero minus one zero zero. Cofactor A आप निकाल सकते हैं। अब हमें एट जॉइंट ए निकालना है तो क्या करेंगे, अरे भाई एट जॉइंट ए निकालने के लिए इस रो को इस कॉलम में क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। तो जैसे हमने इस रो को इस कॉलम में चेंज किया तो यहाँ पर हमारा, यहाँ पर हमारा zero zero minus one zero minus one zero minus one zero zero, यानी इसी तरीके से आ गया हमारा। तो इसको हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स भी कह सकते हैं, है ना। तो ए इनवर्स का मान हमें निकालना है, तो हमें जब ए का मान, ए जॉइंट ए का मान पता है, ए मोड ए का मान पता है, तो ए इनवर्स क्या नहीं निकाल सकते हैं, बिल्कुल। तो माइनस, सॉरी ए की A inverse is equal to, अब ए मोड का मान माइनस वन आया था, है ना, वन अपॉन माइनस वन आया था ना, तो माइनस वन ये ऊपर भी चला जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। बस उसके बाद में एट जॉइंट ए का मान लिख देना है और यहाँ पर, यहाँ पर जो माइनस वन है इसकी मल्टीप्लाई इन सभी एलिमेंट पे जब हम करेंगे तो ये इसको प्लस कर देगा, इसको प्लस कर देगा, इसको प्लस कर देगा, बाकी सभी से हम करेंगे मल्टीप्लाई तो उसका मान जीरो ही आ जाएगा, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ए इनवर्स का मान क्या आ गया, zero zero one zero one zero one zero zero. A inverse is equal to A prove हो चुका है दोस्त, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और ये वाला क्वेश्चन भी देखिएगा दोस्त। ए का मान दिया हुआ है, एट जॉइंट ए का मान, हाँ यहाँ पर एट जॉइंट मैट्रिक्स पूछ रहा है, कैसे ज्ञात करेंगे? अरे भाई जैसे अभी मैंने आपको बताया है वैसे ही ठीक है, इसी प्रकार, है ना। क्या करेंगे, ए वन वन का मान adjoint A is equal to cofactor की, कोफैक्टर को ट्रांसपोज कर देंगे, ट्रांसपोज मतलब परिवर्त कर देंगे उसको। तो ए वन वन का मान minus two, A one two का मान minus six, A one three का मान three, A one, A two one का मान minus three, A two two का मान टू, ए टू थ्री का मान minus one, A three one का मान फोर्टीन, ए थ्री टू का मान नाइन, ए थ्री थ्री का मान माइनस टेन आ चुका है, है ना दोस्त। उसके बाद कोफैक्टर ए यानी जो मान, यानी ए वन वन की जगह ए वन वन का मान, ए वन टू की जगह ए वन टू का मान, ए वन थ्री की जगह ए वन थ्री का मान रख देंगे। क्लियर। इन सभी के मानों को रखने के बाद में एट जॉइंट ए निकाल लेंगे, यानी इस रो को इस कॉलम में चेंज कर देंगे, रो को हम कॉलम में क्या कर देंगे, इंटरचेंज कर देंगे। इंटरचेंज जैसे ही करते हैं तो ये हमारा एट जॉइंट ए का मान निकल कर आ चुका होगा, है ना। तो ये चीज़ भी आप कर सकते हैं इजीली है दोस्त। उसके बाद में बात करते हैं हम 16 वाले क्वेश्चंस की। यहाँ पर ए का मान दिया हुआ है seven five six four two three three zero eight, प्रतिलोम आव्यूह ज्ञात करो, ट्रांसपोज मैट्रिक्स हमसे पूछ रहा है। कैसे ज्ञात करेंगे? अरे भाई बहुत ईजी है यार, है ना, बहुत ज़्यादा ईजी है। क्या करना है, ट्रांसपोज आव्यूह मैट्रिक्स यानी परिवर्त कर देना है बस, यानी इस रो को इस कॉलम में चेंज कर देना है। सेवन फाइव सिक्स तो seven five six four two three four two three three zero eight three zero eight, row को कॉलम में चेंज करा, यही इसका आंसर है। भाई जब हम परिवर्त करते हैं तो उसको ए डैश से लिखते हैं, इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे, है ना दोस्त। मुझे उम्मीद है दोस्त ये सारे क्वेश्चन आपको समझ आ रहे होंगे, और कहीं भी समझ नहीं आते हैं तो triple nine seven five seven four three nine six पर आप कॉल कर सकते हैं। क्लियर, ठीक है जी। सब सेवन क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। ए का मान दिया हुआ है, व्युत्क्रम आव्यूह ज्ञात कीजिएगा। इनवर्स मैट्रिक्स हमसे पूछ रहा है, यानी ए की पावर ए इनवर्स का मान पूछ रहा है। क्या ज्ञात, कैसे ज्ञात करते हैं? A inverse is equal to adjoint A upon A का मोड। सबसे पहले ए का मोड ज्ञात करते हैं, अगर उसका मान जीरो नहीं आता है तो उसको आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर इसका मान 21 आ गया है, है ना। 21 आने के बाद इसको आगे सॉल्व करते हैं, है ना। तो I hope दोस्त ये वाला क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, इसका पहले कोफैक्टर ऑफ ए मैट्रिक्स निकालिएगा, ठीक है। यानी A is equal to A one one, ठीक है, A one two, A one three, उसके बाद में A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ठीक है। इन सभी के मानों को आप ज्ञात कर सकते हैं दोस्त, है ना। इसको क्या कहेंगे, cofactor of a matrix, clear, ठीक है। तो यहाँ से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लीजिएगा, आगे मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ ये वाला क्वेश्चन, प्रैक्टिस करना आपके ही जिम्मेदारी है, ठीक है। अब ए का मान यहाँ पर दिया हुआ है और बी का मान यहाँ पर दिया हुआ है, कह दिया गया है शो that, 2006 में क्वेश्चन पूछा गया है, show that A plus B is equal to B plus A, A plus B is equal to B plus A, यानी ए प्लस बी जो है वो बी प्लस ए के बराबर है। तो ईजिली इसमें ये जोड़ दीजिएगा, उसके बाद में फिर इसमें ये जोड़ दीजिएगा, दिखा दीजिएगा कि A B B B plus A के बराबर आ रहा है या नहीं, तो बिल्कुल आ जाएगा यहाँ पर, है ना। ये वाला क्वेश्चन भी आप देख लीजिएगा अच्छे से, है ना दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और ये वाला क्वेश्चन को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। ए का मान दिया हुआ है, बी का मान, अब क्या करना है, ए प्लस बी करना है और ए माइनस बी। यहाँ पर ए को बी में जोड़ना है, उसके बाद में बी को फिर सॉरी हाँ ए को बी में ऐड करना है, फिर ए को यानी ए में से बी को माइनस करना है। मैंने शुरू में ही क्वेश्चन बताया है ये वाला, ईजिली आप कर सकते हैं इन क्वेश्चन को, ठीक है, ठीक है दोस्त। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए, है ना दोस्त। पी का मान दिया हुआ है, क्यू का मान दिया हुआ है, क्या करेंगे, हमें two P minus three Q ज्ञात करना है, two P minus three Q का मान बताना है, तो क्या करेंगे, two P minus three Q, है ना। तो टू की मल्टीप्लाई पी में करेंगे तो यानी पी मतलब इन सभी एलिमेंट में टू की मल्टीप्लाई, इन सभी एलिमेंट में तीन की मल्टीप्लाई, चूंकि क्यू के मल्टीप्लाई में रखा हुआ है तीन, तो कर देंगे इजीली, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, यहाँ पर यह हमारा आंसर आ जाएगा, है ना दोस्त। इजी है बहुत ज़्यादा, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है, प्रैक्टिस आपको ही करनी है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ए का मान दिया हुआ है, आई का मान दिया हुआ है, कह दिया गया है to prove A cube minus two A square plus A minus one is equal to minus one, यानी आई मैट्रिक्स। भाई आई मैट्रिक्स का मान क्या होता है, वन होता है, तो वन की जगह क्या लिखेंगे, आई मैट्रिक्स लिखेंगे। इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे दोस्त, है ना। तो ए क्यूब का मान निकालिए, कैसे निकलेगा, सबसे पहले आप ए की मल्टीप्लाई ए से ही कीजिएगा, है ना, यानी ए इंटू ए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा कुछ इस तरह से, है ना, यानी ए स्क्वायर आ जाएगा। ए स्क्वायर जब आ जाएगा उसकी मल्टीप्लाई फिर ए से आप करेंगे, फिर ए से करेंगे तो यहाँ पर हमारा ए क्यूब ज्ञात हो जाएगा। जब ए क्यूब ज्ञात हो जाएगा उसके बाद हम टू ए स्क्वायर और ए स्क्वायर हम निकाल ही चुके हैं, उसमें टू की मल्टीप्लाई कर देंगे, उसके बाद में ए हमारा है ही और माइनस कर देंगे उसमें से आई मैट्रिक्स, ठीक है, one zero one zero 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 one zero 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 one. I hope दोस्त ये चीज़ आपको समझ आ गई हो। उसके बाद हम ये वाला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ए का मान दिया हुआ है, एट जॉइंट ए का मान पूछ रहा है, कैसे करते हैं, adjoint A is equal to cofactor का ट्रांसफर ट्रांसपोर्ट कर देंगे और कोफैक्टर कैसे निकलता है, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, इस तरह से निकाल लेंगे आप, ठीक है। तेईसवा क्वेश्चन देखिए 2004 में क्वेश्चन पूछा गया है, ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से सॉल्व करने हैं। तेईसवा क्वेश्चन कैसे होगा, ए का मान दिया हुआ है, एट जॉइंट ए, अरे बहुत ईजी है, कोफैक्टर निकाल देना इसका, ठीक है।
उसके बाद में चौबीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं तो ए का मान दिया हुआ है, व्युत्क्रम व्युत्क्रम आव्यूह पूछ रहा है, यानी ए इनवर्स का मान पूछ रहा है। उससे पहले हम क्या ज्ञात करेंगे, ए मोड का मान ज्ञात करेंगे। अगर जीरो नहीं आता है तो आगे सॉल्व करेंगे, कोफैक्टर निकालेंगे। कोफैक्टर जब निकल जाएंगे उसका ट्रांसपोज कर देंगे, एट जॉइंट निकल कर आ जाएगा, है ना, यहाँ से ए इनवर्स ज्ञात हो जाएगा। मुझे उम्मीद है दोस्त ये सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ रहे होंगे। और ये वाला क्वेश्चन में ए का मान दिया हुआ है, सहखंड आव्यूह ज्ञात करो, यानी कोफैक्टर का मान वो पूछ रहा है, है ना, तो इजीली निकाल सकते हैं। यहाँ इस वाले क्वेश्चन में ए का मान दिया हुआ है, ए इनवर्स पूछ रहा है, आप निकाल सकते हैं। सत्ताईसवें क्वेश्चन में ए का मान दिया हुआ है, ए इनवर्स पूछ रहा है, आप निकाल सकते हैं। अट्ठाईसवें क्वेश्चन में ए का मान दिया हुआ है, प्रूव that, यानी ए इनवर्स, हाँ यहाँ ये वाला क्वेश्चन देखिएगा, इस वाले क्वेश्चन का हिंट देता हूँ। ए का मान दिया हुआ है, हमें क्या प्रूव करना है, ए इनवर्स का मान हमें बताना है। A inverse into A is equal to I, है ना, यानी ए इनवर्स जब हमारा फाइंड हो जाएगा उसकी मल्टीप्लाई हम इस वाले उससे एलिमेंट से कर देंगे, इन सभी में कर देंगे, रो की कॉलम में, रो बाई कॉलम होती है मल्टीप्लाई। अगर वो आई आ जाता है तो वो प्रूव हो जाएगा, है ना। आई मैट्रिक्स यानी one zero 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 one zero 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 one, ये वाली मैट्रिक्स, क्लियर। उसके बाद चलते हैं हम ये वाली क्वेश्चन पर, 19 पर। ए का मान दिया हुआ है, बी का मान दिया हुआ है, क्या करना है, A square B plus B square A is equal to A. अगर ए स्क्वायर यानी ये ए है और इसी तरीके की बिल्कुल इसी प्रकार की आप एक और लिखेंगे ए, है ना, उसकी तो वो ए स्क्वायर बन जाएगा। उसके बाद जब वो ए स्क्वायर आ जाएगा उसकी मल्टीप्लाई बी से कर देंगे, है ना, तो ए स्क्वायर बी, उसके बाद में फिर बी लिखेंगे और इंटू में बी लिखेंगे तो बी स्क्वायर निकल कर आ जाएगा। उस बी स्क्वायर की मल्टीप्लाई इस ए से कर देंगे, अगर उन दोनों को ऐड करने के बाद ए आता है तो क्या हो जाएगा, वो वो प्रूव हो जाएगा हमारा, क्लियर। ये वाला क्वेश्चन भी आप कर लीजिएगा। उसके बाद ये वाला क्वेश्चन भी आप करेंगे, ए का मान दिया हुआ है, बी का आई का मान दिया हुआ है, A square minus four A minus five I, इसी तरीका का क्वेश्चन मैंने आपको अभी कराया था, आप सॉल्व कर सकते हैं, है ना दोस्त। तो मुझे उम्मीद है दोस्त ये सारे क्वेश्चन आप अच्छे से नोट कर लेंगे और ये वाला क्वेश्चन भी आप सॉल्व करेंगे। तीन इक्वेशन दी हुई है यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सॉल्व बाय मैट्रिक्स मेथड, यानी इसको मैट्रिक्स मेथड से हमें सॉल्व करना है, है ना दोस्त। तो मुझे उम्मीद है दोस्त ये सारे क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हैं। कोई से भी क्वेश्चन समझ नहीं आता हो, नंबर दे दिया है मैंने इससे पहले, आप उसको मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्त आज के लिए इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में और नेक्स्ट रिकॉर्डिंग क्लास में। तब तक के लिए बने रहिएगा। God bless you students, love you and take care.